नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल घरेली उपाए में आपका त्यदिल से स्वागत हैं आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे सेंधा नमक खाने के फायदे के बारे में आप इस वीडियो को पूरा लाश तक देखें हम अपने भोजन में जदतर आयोडेन का प्रयोग करते हैं समुद्री नमक कोई बहुत ज्यादा सहथ के लिए फायदे नहीं होता है लेकिन इसका इतना ज्यादा पॉब्लिसिटी कर दिया गया है कि हमें लगता है कि यह सेंधा नमक के मुकाबले बहुत बढ़िया नमक है सेंधा नमक एक पहाड़ी नमक है जो क पुरे उत्तर भारत में बेशा जाता था प्राक्रतिक नमक हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है आम तोर पर इस्तमाल में लाए जाने वाले सी साल्ट से हाई बीपी डियाबर्टीज लक्वा आदी गंबीर बीमारियों को डर रहता है इसके भी प्रीत सेंध प्री चमडी रोग फेफड़ा आंकों की बीमारियां मुटापा सरीर में जक्रन समेथ 20 तरह की बीमारियों का खत्रा कम हो जाता है अगर आपको लगता है कि या सी साल्ट में आयोडीन होता है और इसलिए या सरीर के लिए बहुत अच्छा है तो आप गलत है आयोडीन के च सेंदा नमक के बारे में आयूर्वेद में कहा गया है कि या आपको इसलिए खाना चाहिए क्योंकि सेंदा नमक बात पित और कफ को दूर करता है या पाचन में भी सायक होता है और साथ में इनमें पोटैश्यम और मैगनेश्यम पहा जाता है जो दिल के लिए बहुत फादे बंदूते हैं खास तोर पर इसमें मौजून मैगनेसियम और कोलसियम बहुत ही फायदा पहुंचाते हैं यह बाड़ी को फिट रखने के लिए सबसे जरूरी तत्माने जाते हैं सेदा नमक को खाने में सामिल करने से बाड़ी को फिट और एक्टिव रखा जा सकता है दूसरा की बीमारियों से चुटका रहा है खाने पीने में लापरवाही और गड़बड़ी से अपज गैस कब्ज और एसे डेटी की समय से आम बात है या कई बीमारियों का करनड़ बनती हैं ऐसी किसी भी समय से को दूर करने के लिए सेना नमक का सिवन आपको फादे मन साबित होग भूग को बलाता है भूग ना लगने की समय से को सेंधा नमक खाकर दूर किया जा सकता है इसके चुटकी भर मातरा खाने से डाइजेशन सही रहता है मूड को सही रखता है सेंधा नमक बाड़ी में अक्सीजन की सही मातरों को बनाये रखता है बाड़ी में अक्सीजन का सह हाह से कए तरह की बीमारियां दूर रहती हैं इससे सीजनल होता है उससे रहाँ मिलती है सांसु की परशाना explor को दूर करता की कि पहुत कम ही लोग इस बात से वह हो गशिय सांसों से जुड़ी कई तरह की प्रोब्बों को दूर करता है अस्तमा से जूज रहे मरीजों को सेंदा नमक का सिवन जरूर करना चाहिए उमीद है आपको एजानकारी अच्छी लगी होगी इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाट्सप पर स सब्सक्राइब करना ना भूलें